हेलो दोस्तों, scientech biology में आपका स्वागत है। मैं हूं सत्येंद्र और आज मैं आपके लिए लाया हूं एक खास जानकारी। दोस्तों, लाइफ में ऐसी कई चीजें हैं जिन्हें हम हर दिन देखते हैं, उन चीजों को यूज करते हैं, लेकिन उसका मतलब हमें नहीं पता रहता। ऐसी चीजें थोड़ी अलग तो होती हैं, लेकिन उसके मायने हमें नहीं पता होते हैं। उदाहरण के तौर पर दवाइयों के पत्ते ही देख लीजिए। आज लगभग हर इंसान को किसी न किसी परेशानी के लिए दवा खानी पड़ती है। दवाइयों के पत्तों में जितनी दवाएं होती है उससे कई अधिक स्पेस छोड़ी जाती है। ये स्पेस यूं ही नहीं होती। इन दवाइयों के पत्ते के बीच में इतनी ज्यादा खाली जगह की खास वजह होती है, पर बहुत कम लोगों ने ये सोचा होगा कि इन दवाइयों के पत्तों पर स्पेस क्यों होता है। तो चलिए जानते हैं कि दवाओं के पत्ते पर स्पेस क्यों होता है। अक्सर लोग दवा खरीदने पर खासकर महंगी दवाइयों के बीच में ज्यादा स्पेस मौजूद होते हैं। अगर एक टैबलेट है तो उसका पूरा पत्ता खाली रहता है। ये कोई डिजाइन नहीं होता, ना ही दवा के पत्तों को अट्रैक्टिव दिखाने के लिए होता है। इसकी एक खास वजह है। फार्मास्यूटिकल कंपनी काफी सोच समझकर उन पत्तों के बीच में इतनी स्पेस छोड़ते हैं। आइए हम आपको बताते हैं इन स्पेस के होने के पीछे की खास वजह। दरअसल भारत सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार दवाई के हर पैकेट पर कुछ जानकारियों का प्रिंट किया जाना कंपलसरी है। फार्मास्यूटिकल कंपनी को दवा के अंदर मौजूद केमिकल से लेकर दवा बनाने वाले कंपनी की पूरी जानकारी देनी होती है। इसी वजह से पैकेट के अंदर एक टैबलेट हो या फिर दस, पूरी जानकारी छापनी पड़ती है। इसी वजह से दवाई के पत्ते का साइज बड़ा हो जाता है। दोस्तों, दुनिया में ऐसी कई दवाइयां हैं जिसे बाकी देशों में सप्लाई किया जाता है। दवा को कई तरह के ट्रांसपोर्टेशन के जरिए एक से दूसरे जगह भेजा जाता है। दवा एक से दूसरे जगह ले जाते हुए टूटे ना या फिर खराब ना हो, इसी वजह से इसके बीच में इतना स्पेस डाला जाता है। ये स्पेस एक तरह से कुशिंग इफेक्ट की तरह काम करती है। इन खाली स्पेस से दवाइयां पैकेजिंग मशीन में भी नहीं फंसती है। खाली जगह की वजह से पत्तों पर प्रेशर सामान्य तरीके से पड़ता है, जिससे दवाओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि टैबलेट के बीच ये खाली स्पेस इसलिए होते हैं क्योंकि इन खाली स्पेस की वजह से दवाइयां आपस में नहीं मिलती और एक निश्चित दूरी बनाए रखते हैं, जिसके कारण कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होता है। दवाइयां पीवीसी सीट्स में पैक की जाती है और ये खाली स्पेस पीवीसी को मजबूती प्रदान करता है। पीवीसी में केमिकल प्रॉपर्टीज होती है जो दवाइयों के फिटिंग को मजबूती देते हैं, साथ ही वो पैकेजिंग को स्ट्रेट रखने में मददगार होता है। साथ ही ये खाली स्पेस दवाइयों को किसी तरह के नुकसान से बचाने के लिए होते हैं। इन स्पेस के कारण ही दवा डैमेज होने से बच पाता है। इन सब के अलावा ये भी माना जाता है कि ये खाली स्पेस इसलिए भी होते हैं ताकि यहाँ पर दवा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां लिखी जा सके, जैसे packaging date, composition, expiry date इत्यादि। कई बार आप ये भी देखते होंगे कि किसी किसी पत्ते पर सिर्फ एक ही गोली होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि डॉक्टर जब ऐसी दवा लिखे तो पेशेंट को डोज की गिनती का ख्याल रहे और किसी तरह की परेशानी ना हो। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि दवा के पत्तों के बीच की खाली जगह यूं ही नहीं है, इसकी कई तरह की खास वजह होती है। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।